हेलो बच्चों, मेरा नाम Pawan Kumar Gupta, team physics CLC Sikar. तो GuruNEETi की सीरीज में हमारे आज की यूनिट सेवन, जिसमें हम बात करने वाले हैं KINETIC THEORY OF GASES और THERMODYNAMICS टॉपिक से रिलेटेड आए हुए क्वेश्चंस जो JEE 2019, 20 और 21 के अटेम्प्ट में आए हुए हैं। ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की जो GuruNEETi है वो 2021 के जो बचे हुए अटेम्प्ट हैं उनके लिए आप आ, की तैयारी को काफ़ी स्ट्रॉन्ग करने वाली है, क्योंकि JEE के जो पिछले दो सालों के क्वेश्चंस पैटर्न हम देखें तो पैटर्न में कई सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं जो पुराने अटेम्प्ट के ही रिपीट हुए हैं, उस टाइप के क्वेश्चंस रिपीट हुए हैं, है ना। और जो क्वेश्चंस का लेवल वो काफ़ी बेसिक लेवल पे है, ज़्यादा इसमें आपको ऐसा नहीं कि बहुत सारे कंसेप्ट एक ही क्वेश्चन में घुसा दिए गए, ऐसा भी नहीं है। यहाँ पर काफ़ी सिंपल पेपर को रखा गया है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस जो है वो अगर आप रिवाइज करते हैं तो आपको JEE के लिए एक अच्छा सा बूस्ट मिल जाता है अपनी प्रिपरेशन में। उसी कड़ी में हम बात करते हैं यूनिट सेवन में कैटीजी और THERMODYNAMICS की। शुरुआत करते हैं बच्चों हमारे पहले question, gas mixture consist of three mole oxygen, five mole argon at temperature T. फिर इनको हमने मिलाया, ठीक है, the bond to be rigid. अब यहाँ पे देखो आपको ऑक्सीजन का जो बॉन्ड है, ऑर्गन तो क्या सिंगल एटॉमिक गैस है, ऑक्सीजन का जो बॉन्ड है वो यहाँ पे रिजिड दिया हुआ है। रिजिड बॉन्ड का मतलब ये होगा बच्चों कि यहाँ पे मॉलिक्यूल्स में वाइब्रेशन होगा। तो बॉन्ड अगर नॉन रिजिड होता है इसका मतलब क्या होता है, बॉन्ड की लेंथ कम ज्यादा होती है, एटम्स वाइब्रेट कर सकते हैं। रिजिड मॉलिक्यूल में कभी भी वाइब्रेशन नहीं होगा। रिजिड ऑब्जेक्ट उसी को बोलते हैं जिसमें दो पार्टिकल के बीच की डिस्टेंस फिक्स रहे, कम ज्यादा ना हो। इसका मतलब जहां भी रिजिड मॉलिक्यूल आ जाए आपको वाइब्रेशन कंसिडर नहीं करना है। तो गैस मिक्सचर में तीन मोल ऑक्सीजन है, तो ऑक्सीजन देखो कौन सी है, डायटोमिक गैस। तो O2 के लिए नंबर ऑफ मोल कितना दिया आपको, तीन। इसके लिए डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना होता है, पांच। गामा कितना होता है, one plus two by F, यानी कि सेवन बाई फाइव। फिर उसके बाद आपको दिया हुआ है ऑर्गन, तो ऑर्गन के लिए नंबर ऑफ मोल दिया हुआ है five, degree of freedom three, gamma कितना हो जाएगा वन प्लस टू बाई थ्री, मतलब कि फाइव बाई थ्री हो गया। फिर assuming the gas to be ideal and the oxygen bond to be rigid, the total internal energy of the mixture is. अगर यहाँ पे हम टोटल इंटरनल एनर्जी मिक्सचर की बात करें तो दोनों की एनर्जी जोड़ने से आएगा, तो you net कितना हो जाएगा, U oxygen plus U argon. Oxygen की एनर्जी देखो, इंटरनल एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास, F by two N R T. तो F by two N R T, यहाँ पर एफ रखो आप तो ये हो जाएगा मेरे पास F by two N R T plus argon के लिए एफ कितना है थ्री बाई टू एन का मतलब फाइव आर टी, तो कितना हो जाएगा बेटा यहाँ पर फिफ्टीन बाई टू और फिफ्टीन बाई टू यानी कि fifteen by two thirty by two R T, तो फिफ्टीन आर टी। तो मेरा यहाँ पे आर टी के मल्टीपल में कितना आएगा आंसर, फिफ्टींथ, इजीली आ गया। ओके बच्चों, आते हैं हम हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, तो यहाँ तक नोट करें आप। बच्चों सेकंड क्वेश्चन में हम बात करते हैं जिसमें आपको आइडियल गैस जो है वो इनक्लोज की गई है कंटेनर में, slowly heated, the temperature increases, which of the following statement जो है वो ट्रू होगा। तो यहाँ पे टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं हम, टेम्परेचर बढ़ाने से क्या होगा एक बार चेक करते हैं one by one. Mean free path, mean free path में देखते हैं हम, मीन फ्री पाथ लैम्डा का फॉर्मूला क्या होता है, one upon root two pi D square number of molecule divide by volume. क्या यहाँ वॉल्यूम कम ज्यादा हो रहा है? क्लोज्ड कंटेनर का मतलब ये हो गया कि वॉल्यूम जो है वो फिक्स है, वॉल्यूम फिक्स है, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल फिक्स है, मॉलिक्यूल डायमीटर फिक्स है, डी का मतलब है मॉलिक्यूल का डायमीटर, व्यास। तो एन, वी और डी में कोई चेंज नहीं हो रहा है, टेम्परेचर बढ़ने के बावजूद ये चीजें तो कांस्टेंट है ना, N V constant, number of molecule और वॉल्यूम कांस्टेंट है, इसका मतलब ये जो मीन फ्री पाथ है वो ना तो कम होगा ना बढ़ेगा, तो ये मीन फ्री पाथ जो है वो अनचेंज रहेगा। तो पहला गलत हो गया और तीसरा सही हो गया, सी ऑप्शन, सी, अ, स्टेटमेंट सही है। Mean collision time between molecule decrease, देखो मीन कोलिजन टाइम आप कैसे निकाल दो, लैम्डा बाय वी मीन। अब हमें पता है वी मीन जो है वो होता है eight R T upon pi M. यहां पर एम क्या है, मोलर मास। तो टेम्परेचर बढ़ाने पे वी मीन क्या होगा, बढ़ेगा। वी मीन बढ़ेगा तो इसका मतलब ये inversely proportional to root T आ रहा है, तो टेम्परेचर बढ़ाने पे मीन ये जो टकराने का टाइम है कम होगा। फिर और ये बोल रहे हैं कि ये सेम रहेगा, गलत बात है। तो यहाँ पर बी और सी दोनों स्टेटमेंट सही है, मतलब कि सेकंड ऑप्शन सही है। ओके बच्चों नोट करें। फिर आता है मेरे पास थर्ड, हीट इंजन जो है इसमें हीट आपको इस तरह से दी गई है वन साइकिल में, इफिशियंसी इतना है तो आपको क्यू की वैल्यू बताना है। देखो क्यू की वैल्यू बताना है तो क्यू कितना हो जाएगा यहाँ पर, Q W by Q is what efficiency. 50% efficiency का मतलब फ्रैक्शन में कितना होता है, 100 से डिवाइड कर दो तो 50 बाई 100। डब्ल्यू यहाँ पे हमेशा नेट वर्क देखना होता है, तो नेट वर्क कितना हो जाएगा, 1915 माइनस 40 प्लस 125 माइनस क्यू। और यहाँ पे केवल हीट कौन सी वाली होती है बेटा, एब्जॉर्ब। तो एब्जॉर्ब हीट की बात करें तो एब्जॉर्ब हीट कौन सी रहेगी मेरे पास, 1915 ओके, और यहाँ पे एक और 125, तो ये आ जाएगा मेरे पास one by two nineteen fifteen, और ये आ जाएगा मेरे पास one, uh, two thousand forty minus forty minus Q, और ये कितना हो जाएगा मेरे पास 2040। ओके, तो यहाँ पर ये जो आंसर मेरे पास बनना चाहिए वो कितना बनना चाहिए, ये आ जाएगा 1020 2000 माइनस क्यू। इसका मतलब क्यू कितना हो जाएगा 2000 माइनस 1020 980। इजीली अपना कौन सा ऑप्शन आ गया बेटा इसका, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट। बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, फॉर्मूला बेस्ड, ठीक है। JEE Main का ये अभी लेवल चल रहा है। देखो फोर्थ क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन में बैलून जो है उसमें हीलियम आपने भरी, बर्स्ट हो जाता है। Immediately afterward the expansion of helium consider. देखो जब बैलून बर्स्ट होता है, चाहे वो बैलून फूटे या टायर फूटे, जब बैलून फूटता है टायर फूटता है तो हवा एकदम से, देखो बैलून में क्या होता है, हवा कंप्रेस्ड होती है, मतलब वो प्रेशर में भरी होती है, तो वो हवा बाहर आने की कोशिश करती है। जैसे हवा फूट, अ, बैलून फूटता है या टायर फूटता है, दोनों केस में हवा सडनली बाहर आती है। सडनली अचानक से जब हवा बाहर आती है तो उसको हीट एक्सचेंज करने का टाइम नहीं मिलता। इसका मतलब ये कौन सी प्रोसेस हुई, एडियाबैटिक रुद्धोष्म प्रोसेस। इस प्रो-, दौरान क्या हवा को वापस बैलून में भरा जा सकता है? नहीं भाई, इसका आप रिवर्स तो नहीं कर सकते ना, हवा बैलून फूटा हवा बाहर निकल गई, इसका उल्टा तो नहीं हो सकता है ना। इसका मतलब ये इरिवर्सिबल एडियाबैटिक प्रोसेस है। इरिवर्सिबल मतलब जिसको आप अपोजिट डायरेक्शन में नहीं जा सकते। ऐसा नहीं कि आपने एक बार बैलून फोड़ के हवा निकाली फिर आप कुछ करके वापस उस हवा को अंदर घुसा दो, ऐसा नहीं होगा। हवा बाहर निकली वो फैल चुकी है अब, है ना। तो इस केस में फोर्थ का अपना ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट। फिर अगला आता है फिफ्थ, इसमें आपको to raise the temperature of certain mass of gas by 50 degree centigrade at constant pressure 160 calorie heat is required. देखो कांस्टेंट प्रेशर पे जब आप हीट दे रहे हो तो Q is N C P delta T, जब प्रेशर कांस्टेंट है कितनी हीट रिक्वायर्ड है बेटा, 160 calorie N C P delta T कितना बढ़ाया आपने 50, इससे सी पी कितना आ जाएगा, सी पी यहां पर आ जाएगा 160 बाई 50 एन, पहली इक्वेशन। फिर दूसरा यहां पर 100 डिग्री सेंटीग्रेड कांस्टेंट वॉल्यूम पे अगर 100 डिग्री सेंटीग्रेड का कूल करना है, देखो यहां पर तो अपन क्या कर रहे हैं, टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं, यहां पर सेम मास को अगर कूल करते हैं तो कूल करते वक्त हीट निकलेगी, तो इन्होंने बोला कि 240 कैलोरी हीट रिलीज की जाती है, तो क्यू क्या हो जाएगा N C V delta T, तो डेल्टा टी में यहां पर ये हो जाएगा मेरे पास कितना हीट रिलीज हुई बेटा 240 रिलीज हुई, इसलिए माइनस लिख दो एन सी वी, और डेल्टा टी कितना है माइनस ऑफ 100, तो माइनस ऑफ 240 by N minus of hundred कितना हो जाएगा बेटा ये? ये हो जाएगा मेरे पास, इसको आप माइनस से माइनस उड़ा दो, ये हो जाएगा two point four by N C V, और ये अपने पास आ जाएगा जीरो से जीरो कटेगा तो सीपी कितना हो जाएगा थ्री पॉइंट टू बाई एन। अब आपसे पूछा है इन्होंने प्रत्येक अणु की स्वतंत्रता की कोटि, डिग्री ऑफ फ्रीडम बताना है। सबसे पहले बेटा आप गामा बताएं, गामा क्या हो जाएगा सीपी बाई सीवी 3.2, अ, और 2.4, ये कटेगा फोर बाई थ्री, सिक्स से कट जाएगा पॉइंट सिक्स से, और इधर क्या लिख दूंगा मैं one plus two by F, तो one minus of four by three is two by F, sorry four by three minus one, तो माइनस वन करोगे तो वन बाई थ्री, तो एफ कितना हो जाएगा यहाँ पर सिक्स। ये मेरा फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो गया। ओके बच्चों, ये अपना इजीली फिफ्थ क्वेश्चन जो है वो हो रहा है। Okay, basic concept, basic formula use करने हैं आपको यहाँ पे। सिक्स्थ में आपको यहाँ पर एक मैच द कॉलम का कंसेप्ट है, तो यहाँ पर मोनोएटॉमिक और डिग्री सीपी बाई सीवी। देखो गामा क्या होता है, गामा होता है one plus two by F. Monoatomic जो होता है उसका एफ कितना होता है थ्री, तो एफ थ्री यहाँ रखोगे तो फाइव बाई थ्री आ जाएगा, तो इसका तो हो जाएगा मेरे पास फोर्थ। फिर डायटोमिक रिजिड मॉलिक्यूल, रिजिड अभी समझाया है वो मॉलिक्यूल जिसमें वाइब्रेशन नहीं होगा, तो केवल तीन ट्रांसलेशन और दो रोटेशन, तो यहां पर एफ कितना हो जाएगा तीन तो ट्रांसलेशन और दो रोटेशन, तो पांच, पांच की वजह से कितना आएगा two by five, seven by five, ये आ जाएगा फर्स्ट ऑप्शन। फिर उसके बाद, अ, डायटोमिक नॉन रिजिड जिसमें वाइब्रेशन होंगे, तो यहाँ वाइब्रेशन का एक मोड होता है, ध्यान रखना वाइब्रेशन का एक मोड होगा मतलब दो डिग्री ऑफ फ्रीडम, तो इसके लिए डिग्री ऑफ फ्रीडम रोटेशन वाली तो अभी भी दो रहेगी, लेकिन ट्रा-, अ, वाइब्रेशन वाली दो और आ जाएगी, चार तीन सात, सात से इसको सॉल्व करोगे तो नाइन बाई सेवन, तो ये आ जाएगा मेरे पास सेकेंड। और उसके बाद triatomic rigid molecule, triatomic rigid molecule की अगर बात करें तो एफ कितना हो जाएगा इस केस में, एफ हो जाएगा मेरे पास थ्री और थ्री, रिजिड मतलब कोई वाइब्रेशन नहीं होगा, तो वाइब्रेशन की डिग्री जीरो डाल दो, यहाँ भी वाइब्रेशन जीरो डाल दो, यहाँ रोटेशन होता नहीं तो जीरो और वाइब्रेशन भी जीरो, ठीक है। तो ये टोटल डिग्री कितनी आएगी six, one plus two by six यानी कि वन बाई सिक्स, थ्री यानी कि, अ, four by three, four by three का मतलब थर्ड ऑप्शन। अब देखो मैच करो, ए में फोर्थ, ए में फोर्थ इसमें आ रहा है, बी में फर्स्ट, ये अपना सेकंड ऑप्शन आ गया, तो दो में ही मैच हो जाएंगे आपके ऑप्शन, सी में थर्ड और डी में, सी में सेकंड, डी में थर्ड। इजीली आंसर बन रहा है बच्चों। एट्थ पे, सेवंथ पे आते हैं हम।
एक और इजी सा मैच द कॉलम, एडियाबैटिक में देखो हमें पता है डेल्टा क्यू जीरो होता है तो ये बी बन जाएगा। एडियाबैटिक प्रोसेस वो जिसमें ना तो सिस्टम से हीट निकले ना सिस्टम को हीट मिले। आइसोथर्मल समतापी जिसमें डेल्टा यू जीरो होता है, ये हो गया, तो इसके लिए हो जाएगा बी, इसके लिए हो जाएगा डी। आइसोकोरिक जिसमें वॉल्यूम कांस्टेंट हो, वॉल्यूम कांस्टेंट मतलब कि वर्क डन जीरो, तो ये ए। और आइसोबैरिक जिसमें प्रेशर कांस्टेंट हो तो वहां तीनों चीजें चेंज होती है, तो सही लिखा हुआ है सी, ये हो जाएगा सी, है ना, बिल्कुल डेफिनेशन है तो इसमें। तो फर्स्ट का बी, सेकंड का डी, थर्ड का ए, फोर्थ का सी, सेवंथ का मेरा ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे फर्स्ट। ओके बच्चों, फिर उसके बाद आता है eighth, number of molecule in a volume of 4 centimetre cube of perfect monatomic gas at temperature T at pressure this is close to. देखो सिंपल सा कंसेप्ट है, PV equals to N K T. यहाँ पे एन पूछा है तो इसको मैं लिखूंगा PV upon K T। यहाँ पे इन्होंने एनर्जी दे दी हमें, एनर्जी जो है यहाँ पे देखो एनर्जी जो है एक परमाणु यानी कि मोनोएटॉमिक गैस है, तो एनर्जी कौन सी होगी, केवल ट्रांसलेशनल वाली, जो कि हो जाएगी थ्री बाई टू के टी। तो के टी को मैं क्या लिखूंगा यहाँ पर टू ई बाई थ्री, तो यहाँ पे के टी की जगह आप लिख दो पी वी, पी को लिखो बेटा रो जी एच वी और इसको टू बाई थ्री ई। फिर इसके बाद तो यहां पर अब हम वैल्यू पुट करेंगे, रो की वैल्यू आपको कितना दिया हुआ है 13.6। देखो ये भी ग्राम पर सीसी, वॉल्यूम भी सीसी में है, जी भी सीजीएस में दिया, मतलब सारे सीजीएस यूनिट यहाँ पे दी हुई है, ठीक है। और यहाँ पे जो एनर्जी है वो भी सीजीएस यूनिट में दी हुई है, तो फिर मैं इसको कन्वर्ट नहीं करता हूँ, है ना, इसको एज इट इज रहने देते हैं। थर्टीन पॉइंट सिक्स नाइन एटी, ये हो जाएगा मेरे पास एच कितना टू, वी कितना दिया हुआ है फोर, फिर इसके बाद टू बाई थ्री, ई की value four into ten power minus fourteen. चलो अब इसको फोर से फोर काटो, ये आ जाएगा मेरे पास, देखो कितना आएगा, टू से ये टू खत्म, three thirteen point six into three into nine eighty, और इधर आ जाएगा मेरे पास टेन पावर फोर्टीन ऊपर, तो ten to the power fourteen, ठीक है। फिर तेरह तीन उनचालीस, उनचालीस और छः ऑलमोस्ट फोर्टी फाइव आएगा, इधर आ जाएगा नाइन एटी, तो ये आ जाएगा मेरे पास, इसको ऑलमोस्ट थाउजेंड मान लो तो forty five into ten to the power seventeen, ये अप्रोक्सीमेशन कर रहा हूँ बेटा मैं यहाँ पे, तो टेन पावर एटीन। तो इसके आसपास का ऑप्शन कौन सा अपना, इसके आसपास का ऑप्शन है अपने पास सेकंड नहीं, इसके आसपास का ऑप्शन है थर्ड ऑप्शन, तो थर्ड ऑप्शन जो है वो यहाँ पे करेक्ट है। ओके बच्चों, तो अप्रोक्सीमेशन में almost four into ten power eighteen. कोई कंफ्यूजन बेटा यहाँ पे? फिर उसके बाद नेक्स्ट आएगा अपने पास नाइन्थ क्वेश्चन।
नाइन क्वेश्चन में बोल रहे हैं कि यहाँ पर आपको एक प्रोसेस दी हुई है, ओके, और इस प्रोसेस में दो ग्राफ दिए हुए हैं टी वन टी टू। देखो टी वन टी टू जो है ना वो आइसोथर्मल ग्राफ है, ठीक है। यहाँ इन्होंने बोला हुआ है ideal monatomic gas PV graph path A B A C A D, the change in internal energy during these process. अब देखो यहाँ पे दो हाइपरबोलिक ग्राफ गिवन है, इसका मतलब टी वन इस पूरे ग्राफ में टी वन कांस्टेंट, इस पूरे ग्राफ में T two constant, T one ज्यादा है टी टू से। तो देखो ए से बी, ए का टेम्परेचर कितना हो जाएगा, ए का टेम्परेचर है टी टू, इन तीनों का T one T one T one. अब आप चाहे ए से बी आओ, सी जाओ या डी जाओ, टेम्परेचर का चेंज तो टी टू से टी वन ही हुआ ना। इसका मतलब टेम्परेचर जो है वो टी टू से टी वन यानी कि बढ़ रहा है, तो इसका मतलब इंटरनल एनर्जी का चेंज सब में सेम होगा, इंटरनल एनर्जी का चेंज सब में सेम होगा। यहाँ गलत, ये गलत, ये गलत। अभी एक ऑप्शन बचा मेरे पास, देखो वैसे तो एक ही ऑप्शन बचा, तीन तो कंफर्म गलत है, तो आप चाहो तो इस एक ऑप्शन को टिक कर सकते हो। अभी आगे और चेक करते हैं। यहां पर इन्होंने पूछा है वर्क, तो देखो ए से बी में क्या हो रहा है, प्रेशर कांस्टेंट, तो वर्क डन देखो यहाँ ग्राफ से अपन निकालते हैं, तो ए से बी का वर्क जो है वो पॉजिटिव आएगा, ए से सी का वर्क जीरो आएगा और ए से डी का वर्क लेस देन जीरो आएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ देखो वॉल्यूम कम हो रहा है, तो ए से डी का वर्क, ए से बी का जीरो, ए से बी ग्रेटर देन जीरो, ए से सी, ये चीज यहाँ गलत है, इसका मतलब इसमें कोई ऑप्शन सही नहीं है। ऐसी मिस्टेक्स भी मेंस में हुई है, ठीक है, पर फिर भी सेफ साइड में रहने के लिए आप फोर्थ टिक करके आ जाना, वहां खाली मत छोड़ना भाई, या तो होगा तो फोर्थ होगा या फिर बोनस हो जाएगा। ओके बच्चों, टेंथ पे आते हैं हम। टेंथ में आपको यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि एडियाबैटिक प्रोसेस में डेंसिटी जो है वो 32 टाइम्स हो जाती है, तो फाइनल प्रेशर कितना होगा, ठीक है। तो डेंसिटी देखो, रो जो है वो 32 टाइम्स हो रहा है। रो क्या होता है? रो होता है मास बाय वॉल्यूम, इसका मतलब वॉल्यूम जो है वो वन बाई थर्टी टू टाइम्स हुआ होगा, ठीक है। तो ये बोल रहे हैं कि प्रेशर का क्या, तो यहाँ पे देखो पी वी की power gamma equals to P dash V dash की पावर गामा, पी डैश हो जाएगा पी वी की power gamma upon V dash की पावर गामा। पी वी कितना है अपने पास, वी हो जाएगा यहाँ पर 32 टाइम्स, तो वन अपॉन थर्टी टू है ना। वॉल्यूम कम हुआ है तो कंफर्म बात है, रुको, we dash जो है उसको वन अपॉन थर्टी टू करना है, तो we by thirty two. Gamma कितना है, गामा देखो कौन सी है, डायटोमिक गैस, डायटोमिक गैस का हो जाएगा one plus two by five यानी कि सेवन बाई फाइव, तो ये हो जाएगा यहाँ पर सेवन बाई फाइव डालो, पी वी से वी कटेगा thirty two, seven by five, ये हो जाएगा टू की power five into seven by five यानी कि टू की पावर सेवन यानी कि वन ट्वेंटी एट।
तो प्रेशर कितना हो जाएगा बेटा? 128 टाइम्स। ये मेरा फर्स्ट ऑप्शन यहाँ करेक्ट है। ओके बच्चों, फिर आता है इलेवेंथ क्वेश्चन। इसमें आपको बोला है कि V volume के एक कंटेनर में तीन गैस है, 16 ग्राम ऑक्सीजन, 28 ग्राम नाइट्रोजन और 44 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड। तो आपको यहाँ प्रेशर बताना है। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन। देखो PV equals to nRT होता है, तो P क्या हो जाएगा? nRT by V। अब यहाँ N number of mole सबके मिला के लिखने, तो N का मतलब हो जाएगा N किस किस का? ऑक्सीजन का। N जो है यहाँ पर ट्वेंटी एट किसका है? नाइट्रोजन का है ना, N2, और N forty four ये कौन है? CO2। तो ये सबके मोल लिखने। मोल कैसे निकालते हैं? मास बाय मोलर मास। इसका है 16, इसका मोलर मास होता है 32, इसका दिया हुआ है 28 और इसका 28 ही होता है, इसका दिया है 44 और 44 इसका मोलर मास होता है। तो half plus one plus one यानी कि five by two R T by V. बोलो बेटा ये कोई क्वेश्चन टफ है क्या? नंबर ऑफ मोल्स निकाल के केवल एन की वैल्यू डालनी है, कोई कैलकुलेशन भी नहीं करवाई, डायरेक्ट आंसर टिक करना है, और क्या चाहिए। फिर उसके बाद आता अपने पास डायटोमिक गैस जिसका सीपीसीवी ये है, तो रेशियो ऑफ डीयू, यहाँ कांस्टेंट प्रेशर, काफी कॉमन क्वेश्चन है ना, सब जगह आपने देखा होगा, जिसने दो साल तक लगातार पढ़ाई की है CLC के टेस्ट में, उसको यहाँ पे क्वेश्चन कई बार नजर आ गया होगा, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन है काफी आसान है। देखो सीपीसीवी दिया हुआ है, तो यहाँ पर जो डेल्टा क्यू होता है उसको मैं क्या लिख सकता हूँ, डेल्टा यू प्लस डब्ल्यू। ये होता है एन सीपी डेल्टा टी, ये होता है एन सीवी डेल्टा टी, और ये होता है P delta V. Basic formula यही होते हैं। पी डेल्टा वी को यहाँ पे प्रेशर कांस्टेंट है, इसका मतलब प्रेशर तो कांस्टेंट है, तो V directly proportional to T, इसका मतलब delta V directly proportional T, इसका मतलब पी डेल्टा वी को आप क्या लिख सकते हो, एन आर डेल्टा टी लिख सकते हो, ठीक है। ये तो गैस इक्वेशन होती है ना अपने पास, गैस इक्वेशन का डिफरेंशिएशन ही तो किया अपन ने ये। तो यहां पर देखो एन ये कितना आएगा बेटा, seven by two R delta T, N five by two R delta T, और ये हो जाएगा मेरे पास एन आर डेल्टा टी। तो इसके बाद ये हो जाएगा सेवन फाइव टू। तो यहाँ पे रेशियो किसका पूछा है, डी यू। डी यू कितना है बेटा इसमें, देखो डी यू है मेरे पास टू, डी क्यू कितना है, डी क्यू था सेवन, तो यहाँ पे डी यू डी क्यू और डब्ल्यू, तो डी यू है मेरे पास सॉरी फाइव, डी क्यू है सेवन और ये टू, तो फाइव सेवन टू का रेशियो, फाइव सेवन टू का रेशियो ये थ्री, सेकंड ऑप्शन सॉरी, तो सेकंड ऑप्शन यहाँ से ये बहुत ही आसान क्वेश्चन।
उसके बाद आता है थर्टीन। थर्टीन में आपको बोला है कि मॉलिक्यूल जो है वो तीन ट्रांसलेशनल डिग्री और टू रोटेशनल डिग्री रखते हैं, तीन ट्रांसलेशनल और दो रोटेशन। तो एफ कितना है मेरे पास, थ्री प्लस टू, मतलब कि डायटमिक रिजिड मॉलिक्यूल है। Maintained at temperature T, internal energy U of molecule of this gas is this. तो यहाँ पर यू हो जाएगा F by two N R T होता है बेटा, है ना। तो एक मॉलिक्यूल, एक मोल की बोला है, mole of this gas, mole of this gas का मतलब एन की वैल्यू वन, तो बेसिक फॉर्मूला तो ये होता है, एफ की जगह रख दो पांच, एन की जगह वन, आर टी, तो यू हो जाएगा five by two R T. ये गलत, ये गलत, इधर दो सही है। और इसमें क्या पूछा है, गामा, गामा हो जाएगा one plus two by F, one plus two by F मतलब कि one plus two by five यानी कि सेवन बाई फाइव। तो सेवन बाई फाइव ये मेरा फर्स्ट ऑप्शन यहाँ सही हो गया। ओके बच्चों, तो ये फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे सही बन जाएगा, कोई कंफ्यूजन यहाँ तक। फिर इसके बाद हम नेक्स्ट आते हैं फोर्टीन पे। ThermODYNAMICS प्रोसेस जो है इसको यहाँ दिखाया गया है पीवी डायग्राम में। One mole ideal gas, V two जो है वो टू we one है। अब देखो यहाँ we to जो है वो we one का डबल है, मतलब वॉल्यूम आपने डबल किया। और इसमें ये वाला रिलेशन है पी वी की पावर हाफ मतलब रूट we is constant. तो ये बोल रहे हैं टी क्या होगा, तो देखो पी को मैं क्या लिख सकता हूं, NRT upon V is constant. इसको मैं लिख सकता हूं T upon root V is constant. इसका मतलब T is directly proportional to root V, मतलब T square is directly proportional to V. Okay, अब यहां आप वॉल्यूम डबल करोगे तो इसका मतलब देखो आपने वॉल्यूम को क्या किया, डबल किया, तो वॉल्यूम डबल किया तो इसका मतलब ये डायरेक्ट देख लो ना, T directly proportional to root V है ना, तो T dash upon T is root V dash upon V, two V by V is root two. बस सिंपल सा क्वेश्चन। तो यहाँ पे टेम्परेचर जो है T two by T one का ratio root two S two one. Okay बच्चों, तो यहाँ सिंपल ध्यान रखना, जो P और V का रिलेशन है उसको T और V के रिलेशन में कन्वर्ट कर लो, क्योंकि मुझे अल्टीमेटली T बताना है और V का वैल्यू कितनी चेंज हुई वो मुझे पता है। ओके बेटा, फिफ्टींथ, डायटमिक मॉलिक्यूल में rotational energy at a given temperature obeys Maxwell law of distribution. ये इसका पहला स्टेटमेंट है कि जो मैक्सवेल ने डिस्ट्रीब्यूशन लॉ बताया था कि स्पीड जो होती है जीरो से लेकर के मैक्सिमम वैल्यू तक कुछ भी हो सकती है। तो ये स्टेटमेंट में बोल रहे हैं कि क्या वो जो मैक्सवेल का डिस्ट्रीब्यूशन था वो लीनियर वेलोसिटी के साथ साथ क्या एंगुलर रोटेशनल स्पीड पे भी लग सकता है क्या? और दूसरा, diatomic molecule rotational energy at a temperature equals to translational energy of each molecule. देखो जो मैक्सवेल का रूल था वो लीनियर स्पीड के साथ साथ रोटेशनल स्पीड पे भी लगता है, ठीक है। तो स्टेटमेंट वन तो अपना सही है। स्टेटमेंट टू में इन्होंने बोला है कि क्या रोटेशनल एनर्जी और ट्रांसलेशनल एनर्जी इक्वल होगी? देखो यहाँ पर डायटमिक मॉलिक्यूल के लिए ट्रांसलेशनल की डिग्री होती है थ्री और रोटेशनल की डिग्री होती है टू, और हमें पता है कि हर डिग्री ऑफ फ्रीडम, तो यहाँ पे अगर आप एनर्जी ट्रांसलेशन की निकालोगे तो थ्री बाई टू के टी आएगा और रोटेशनल की निकालोगे तो टू बाई टू के टी आएगा। तो थ्री बाई टू और टू बाई टू, इसका मतलब यहाँ पे जो ये एनर्जीज है ये आपस में इक्वल नहीं होगी, तो ये स्टेटमेंट जो है वो गलत है। फर्स्ट सही था और सेकंड गलत था, तो ये सही और ये गलत, इसका मतलब कि मेरा कौन सा यहाँ पे ऑप्शन सही बन जाएगा, स्टेटमेंट वन सही और स्टेटमेंट फोर टू जो है वो गलत है। तो फिफ्टीन का मेरा यहाँ कौन सा ऑप्शन हो जाएगा बेटा, फिफ्टीन का हो जाएगा अपना फोर्थ ऑप्शन करेक्ट। ओके बच्चों, सिक्सटीन पे आते हैं। कार्नो इंजन जो है वो इस तरह से वर्क कर रहा है। देखो टेम्परेचर गिवन है, कम टेम्परेचर मतलब सोर्स का, ज्यादा टेम्परेचर मतलब सिंक का। एफिशिएंसी निकाल लो, one minus T two by T one, one minus four hundred by eight hundred यानी कि one minus one by two, ये एफिशिएंसी आ जाएगी। Then उसके बाद ये बोल रहा है वर्क आउटपुट इतना है। एफिशिएंसी का एक और मतलब क्या होता है, वर्क अपॉन हीट एब्जॉर्ब्ड। तो half twelve hundred, amount of heat supplied to engine from the source, Q absorbed आपसे पूछा है, यानी कि Q1, तो Q1 कितना हो जाएगा बेटा यहाँ टू फोर डबल जीरो, और क्या दिया हुआ है जूल पर साइकिल, तो ये भी जूल पर साइकिल में आपका आंसर आ गया। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है बेटा, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। JEE Main के पेपर, पेपर जो है काफी आसान आ रहे हैं, आप बेसिक लेवल फॉलो करें, Physics की जितनी भी यूनिट्स की GuruNEETi है सारी देखें। ओके बच्चों, सेवनटीन्थ, पॉली एटॉमिक गैस जिनका टेम्परेचर इतना है और इनमें डिग्री ऑफ फ्रीडम इतना है, कोई लॉस नहीं होता एनर्जी का, आपको फाइनल टेम्परेचर बताना जब इनको मिक्स किया। सिंपल सा कंसेप्ट है, U final equals to U initial. U का फॉर्मूला क्या होता है मेरे पास, F by two N R T, ठीक है। यहां पर एन क्या है, यहाँ पे एन जो है वो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स है, तो मॉलिक्यूल्स की टर्म में इसको हम क्या लिखेंगे, एन के टी। अगर ये एन जो है वो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स हो, एक मॉलिक्यूल की एनर्जी होती है एफ बाई टू के टी से, एन मॉलिक्यूल्स हो तो F by two N K T. तो यहां पर आप लिखो F one by two N one K T plus T one, F two by two N two K T two, फिर ये F one by two N one K T, और इधर आ जाएगा F two by two N two K T. बस यहां से के से के कट जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, F one N one T one plus F two N two T two upon F one N one plus F two N two, ये टी है ना। तो यहाँ पर अब देखें तो अपने पास ऑप्शन कौन सा बचेगा, अपना ऑप्शन बचेगा फर्स्ट ऑप्शन। तो 17 का मेरा यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ओके बच्चों, फिर उसके बाद एटीन क्वेश्चन, ये बोल रहे हैं कि पॉलीएटॉमिक गैस में 24 वाइब्रेशनल मोड है, 24 वाइब्रेशनल मोड यहाँ दिए हुए हैं। देखो एक वाइब्रेशनल मोड यानी कि एक जो कंपन अवस्था होती है उसकी रिलेटेड डिग्री ऑफ फ्रीडम होती है दो। हमेशा एक वाइब्रेशनल मोड के साथ दो डिग्री ऑफ फ्रीडम है ना, डिग्री ऑफ फ्रीडम डीओएफ जो है वो अटैच की जाती है। यहाँ 24 वाइब्रेशनल मोड है तो 24 वाइब्रेशनल मोड का मतलब यहाँ कितनी है, 24 into two, forty eight degree of freedom. ये डिग्री ऑफ फ्रीडम कौन सी बेटा, वाइब्रेशन की, तो ये वाइब्रेशन की डिग्री है। अब टोटल डिग्री ऑफ फ्रीडम कैसे निकालोगे, ये F translation plus F rotation plus F vibration. Translation की तीन, पॉलीएटॉमिक है तो रोटेशन की भी तीन, और वाइब्रेशन की 24 का ये 50 48, तो टोटल आ जाएगी 54। गामा कितना हो जाएगा, one plus two by fifty four, one plus two by twenty seven, sorry one by twenty seven. तो वन बाई ट्वेंटी सेवन का मतलब ये हो जाएगा twenty eight by twenty seven. अब twenty eight by twenty seven ये वन पॉइंट वन से भी कम आएगा। अब वन पॉइंट वन से कम का ऑप्शन मेरे पास कौन सा है, एक ही है, ये दस तो हो ही नहीं सकता है ना। वन पॉइंट थ्री और वन पॉइंट थ्री सेवन ये इससे काफी ज्यादा है, तीस से ऊपर होता तो फिर ऊपर अगर तीस से ऊपर होता ना तो फिर वन पॉइंट थ्री से ज्यादा का ऑप्शन आता। तो मेरा यहाँ पे अप्रोक्सीमेटेड कैलकुलेशन से आंसर आएगा वन। इस तरह के क्वेश्चन पूछे गए, याद रखना एक वाइब्रेशनल मोड में हमेशा दो डिग्री ऑफ फ्रीडम होती है। ट्वेंटी फोर वाइब्रेशनल मोड मतलब कि टोटल डिग्री ऑफ फ्रीडम हो जाएगी फोर्टी एट वाइब्रेशन वाली। हमेशा याद रखना बच्चों, जितना मॉलिक्यूल्स में नंबर ऑफ एटम बढ़ता है उसके वाइब्रेशनल मोड भी बढ़ते हैं। अगर आपको वाइब्रेशनल मोड पता करना है तो नंबर ऑफ वाइब्रेशनल मोड कैसे निकालते हैं, नंबर ऑफ वाइब्रेशनल मोड हम पता करते हैं टोटल जितने भी एटम हैं, टोटल जितने भी एटम है उस मॉलिक्यूल के अंदर उसको तीन से मल्टीप्लाई कर दो, उसके बाद उसमें से ट्रांसलेशन और रोटेशन की डिग्री माइनस कर दो, बस ये नंबर ऑफ वाइब्रेशनल मोड आ जाएंगे। फिर इनकी डिग्री ऑफ फ्रीडम अगर बताना है तो फिर इस पूरे मोड को टू से मल्टीप्लाई कर देना। ओके बच्चों, ये नंबर ऑफ वाइब्रेशनल मोड निकालने का तरीका होता है। उसके बाद आता है नाइनटीन, गैस थ्योरी के हिसाब से गैस प्रेशर क्यों लगाती है? भाई अपन ने एक डेरिवेशन देखते हैं कि जो मॉलिक्यूल से वो इधर मूव करता हुए और उसका फिर एक्स कंपोनेंट जो है वेलोसिटी का, एक होता है वाई कंपोनेंट और एक होता है जेड कंपोनेंट।
तो यहाँ पर वेलोसिटी के एक्स वाई जेड कंपोनेंट की वजह से ये टकरा के वापस पलटता है, तो मॉलिक्यूल्स का मोमेंटम चेंज होता है, इसलिए मॉलिक्यूल क्या करते हैं, प्रेशर अप्लाई करते हैं, suffer change in momentum when imping, imping मतलब टकराते हैं on the wall of container. सही ऑप्शन है, कोई दिक्कत नहीं। ये बोल रहे continuously stick to wall, stick नहीं होते, हम जो कोलिजन है उसको इलास्टिक मानते हैं, इसलिए कभी भी मॉलिक्यूल्स दीवार पे स्टिक नहीं होंगे। कंटिन्यूअसली लूज देयर एनर्जी, हम ये बोलते हैं कि मॉलिक्यूल जब हवा में मोशन कर रहा है, दीवार पे टकराने से पहले जब वो दीवार तक पहुंचेगा वो अपनी एनर्जी को लूज नहीं करेगा। मॉलिक्यूल मॉलिक्यूल की आपस की कोलिजन नहीं माननी है, क्यों? क्योंकि मॉलिक्यूल का साइज जो है वो काफी छोटा होता है और कंटेनर का काफी हिस्सा जो है वो खुला हुआ है। मॉलिक्यूल का, सारे मॉलिक्यूल्स का टोटल वॉल्यूम भी कंटेनर के पूरे वॉल्यूम का काफी कम हिस्सा होता है, इसलिए मॉलिक्यूल्स की आपस में कोलिजन नहीं माननी है। और attracted by the walls of container, कोई अट्रैक्शन फोर्स नहीं लगता मॉलिक्यूल पे। आइडियल गैस में ध्यान रखना, मॉलिक्यूल ना तो आपस में अट्रैक्शन फोर्स लगाते हैं ना दीवार उन पर अट्रैक्शन फोर्स लगाती है, तो ये बाकी तीनों तो गलत हैं, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन अपना सही हो गया। ओके बच्चों, 20 की बात करते हैं। वन मोल गैस जो उसको P one V one allow to expand, देखो यहाँ पे सबसे पहले एक्सपेंशन हुआ आइसोथर्मल ए से बी में, तो ए से बी में आइसोथर्मल एक्सपेंशन, वॉल्यूम कितना हुआ डबल, तो ए से बी का वर्क कितना आ जाएगा मेरे पास, N R T L N two V one upon V one, कितना हो जाएगा बेटा ये, एन कितना दिया यहाँ पे वन मोल, वन मोल दिया मतलब कि एन की वैल्यू वन, तो ये हो जाएगा R T L N two. सबसे पहले देखो टोटल वर्क में R T L N two किस में आ रहा है, इसमें R T L N two नहीं आ रहा है, गलत, ये भी गलत, इसमें केवल R T L N two आ रहा है। टोटल वर्क ये थोड़ा ना, अभी तो कुछ माइनस भी होगा एडियाबैटिक प्रोसेस का। बी से सी का work zero, adiabatic process C से ए का वर्क क्या होता है, इनिशियल प्रेशर, तो इनिशियल प्रेशर सी का प्रेशर कितना है, ये है मेरे पास पी वन नहीं P one by four two V one minus P one, P initial V initial minus P final V final upon gamma minus one. तो ये कितना आ जाएगा बेटा, ये आ जाएगा पी वी को आप लिखो आर टी, ये आ जाएगा, तो इसको आप लिख दो पी वी, ये गामा माइनस वन लिखा यहाँ पे, फिर इसके बाद पी वन we one को कॉमन निकालो, कितना आ जाएगा ये माइनस टू गामा माइनस वन, ये आ जाएगा वर्क। तो ये नेगेटिव वर्क हो गया। पी वन we one को आप लिख सकते हो आर टी, तो R T by two गामा माइनस वन। तो यहाँ पे आप लिख दो एल एन टू और इधर क्या जाएगा one upon two gamma minus one, third option मेरा करेक्ट है। तो वैसे भी आपने जब पहला ऑप्शन देख के भी आप देखो क्रॉस चेक करना सीखो बच्चों, अपना टाइम अगर बचाना है तो क्रॉस चेकिंग आपको आनी चाहिए। पूरा मेथड सॉल्व करके आंसर लाने में कई बार ज्यादा टाइम लगता है, बजाय ऑप्शन क्रॉस चेक करोगे इजीली हो जाएंगे। हालांकि ये क्वेश्चन पे डिपेंड करता है, लेकिन जब हो सकते हो तो ऑप्शन क्रॉस चेक करना चाहिए। अगले में बोला है बेटा कि आइडियल गैस जो है वो एक पिस्टन से सेपरेट होती है कंटेनर में भरी हुई, तो इसमें एक पिस्टन से अपन ने सेपरेट किया हुआ है, एक तरफ एंट्रोपी एस वन है, एक तरफ एंट्रोपी एस टू है। अब यहाँ अपन ने पिस्टन हटा दिया, तो पिस्टन हटाने के बाद सिस्टम की नेट एंट्रोपी क्या हो जाएगी, S one plus S two, बस। तो यहाँ पे तो सिंपल एंट्रोपी जो है वो S one plus S two. Okay बच्चों, फिर उसके बाद आता है आपके पास adiabatic expansion of an ideal gas. तो इसमें आपको एडियाबैटिक एक्सपेंशन दिया हुआ आइडियल गैस का, फ्रैक्शनल चेंज इन प्रेशर। देखो प्रेशर और वॉल्यूम के रिलेशन क्या होता है, इसमें यहाँ पे डिफरेंशिएशन करो यानी कि एरर वाला मेथड, तो ये क्या हो जाएगा मेरे पास, delta P percentage plus gamma times of delta V percentage equals to zero, यानी कि delta P percentage equals to minus gamma times of delta V percentage. ठीक है, तो इसका मतलब D P upon P minus gamma D V upon V, ये हो गया मेरे पास। कौन सा ऑप्शन हो गया बेटा यहाँ पे, गामा, ये गामा आएगा इधर, लैम्डा नहीं गामा है, तो गामा डीवी बाई we. तो अपना यहाँ पे 22 का फर्स्ट ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। ओके बच्चों, फिर उसके बाद 23 आता है। 23 में आपको बोला है oxygen behaving like ideal gas, इतना टेम्परेचर पे ratio of RMS velocity to average velocity. किसी भी गैस के लिए आरएमएस वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है three R T by M, और एवरेज वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है eight R T upon pi M. अब जब आप यहाँ आरएमएस और एवरेज का जब रेशियो लोगे तो वो कितना हो जाएगा, 3 और एट बाई पाई, तो ये हो जाएगा three pi by eight. Third option मेरा करेक्ट हो गया। ओके बच्चों, 23 का थर्ड करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं अपन।
What will the average value of energy along one degree of freedom? किसी भी गैस की एक डिग्री ऑफ फ्रीडम की एनर्जी होती है हाफ के टी। डायरेक्ट, इससे ज्यादा आसान क्या हो सकता है बच्चों, डायरेक्ट फॉर्मूला है तो कि किसी भी गैस की एक डिग्री ऑफ फ्रीडम की एनर्जी हाफ के टी होता है, फिर जितनी डिग्री ऑफ फ्रीडम उससे मल्टीप्लाई कर दो तो आपका 24 का फर्स्ट ऑप्शन है ना। तो एक डिग्री ऑफ फ्रीडम के लिए तो हाफ के टी होगा, है ना बच्चों। नोट करें यहां तक। बच्चों हम आते हैं 25 क्वेश्चन पे। 25 क्वेश्चन में हमें एक ग्राफ दिया हुआ है और हमें सी से डी का वर्क पूछा है। तो सी से डी में देखो, सी से डी कौन सी प्रोसेस है, एडियाबैटिक प्रोसेस यहाँ बोला हुआ है सी से डी को। तो सी से डी जो है वो एडियाबैटिक प्रोसेस है, तो सी से डी का वर्क क्या हो जाएगा, P initial V initial minus P final V final gamma minus one. Initial यानी कि सी, सी का प्रेशर कितना है 100, वॉल्यूम 4, प्रेशर 200, वॉल्यूम कितना 3, डिवाइड बाय 1.4 माइनस 1, ये हो जाएगा माइनस ऑफ 200 बाई 0.4, इसका मतलब ये जाएगा 500 जूल। सेकेंड ऑप्शन करेक्ट, ठीक है। बिल्कुल फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन बच्चों, देखो सारे क्वेश्चन आसान लेवल के हैं JEE Main के। फिर उसके बाद 26 पे आते हैं। 26 में इंटरनल एनर्जी पी और वी में आपको एक रिलेशन दिया हुआ है, तो आपको बताना है कि गैस जो है वो किस तरह की होगी। देखो U को मैं क्या लिख सकता हूं यहाँ पर, U equals to three, P V को मैं लिखूंगा N R T plus four, okay. अब मैं U को क्या लिखूंगा यहाँ पर, U का मतलब होता है F by two N R T, तो F by two N R T, ठीक है। तो F कितना हो जाएगा यहाँ पर मेरे पास, यहाँ पर F आ जाएगा six N R T by N R T और ये आ जाएगा eight upon N R T, ये आ जाएगा six plus eight upon N R T. अब डिग्री ऑफ फ्रीडम देखो, एन आर टी की वैल्यू ओवरऑल पॉजिटिव आएगी तो 6 से ज्यादा होगी, 6 से ज्यादा डिग्री ऑफ फ्रीडम किस में होती है चेक करते हैं। डायटोमिक में हो सकता है 3 ट्रांसलेशन 3 रोटेशन, और अगर डायटोमिक नॉन रिजिड हुआ तो 2 वाइब्रेशन की ओर आती है, मतलब 7, है ना। तो यहाँ पे डायटोमिक हो सकता है लेकिन नॉन रिजिड है, रिजिड बोलना पड़ेगा, ठीक है। और जनरली हम वाइब्रेशन की कंसिडर करते नहीं है। इन्होंने बोला है पॉलीएटॉमिक ओनली, ओनली पॉलीएटॉमिक, यहां भी कंफ्यूजन आ सकता है। मोनोएटॉमिक, मोनोएटॉमिक तो हो ही नहीं सकती, उसमें कभी भी 6 से ज्यादा डिग्री ऑफ फ्रीडम नहीं आती। मोनोएटॉमिक ओनली तो ये गलत हो गया, मोनोएटॉमिक डायटोमिक ये भी गलत हो गया। यहां पे मेरा ऑप्शन बनेगा पॉलीएटॉमिक ओनली। पॉलीएटॉमिक में कंफर्म 6 से ज्यादा होगी, 3 ट्रांसलेशन 3 रोटेशन और उसके बाद कुछ वाइब्रेशन की डिग्री जो कि हम हाई टेम्परेचर पे कंसिडर करते हैं। तो यहां पे मेरा ऑप्शन हो जाएगा पॉलीएटॉमिक ओनली। ओके बच्चों, फिर आता है 27, 27 में आपको वापस देखो वर्क पूछा है तो कुल वर्क बताना है। अब कुल वर्क ए से बी का बताएंगे तो ए से बी वॉल्यूम को अपन ने क्या किया डबल, तो N R T L N two V one upon V one यानी कि N R T L N two. फिर उसके बाद ए से बी के बाद बी से सी का वर्क, बी से सी कितना हो जाएगा मेरे पास, यहाँ पे देखो प्रेशर कांस्टेंट रख के आपने वॉल्यूम को वापस कम किया तो यहाँ पर बी से सी का वर्क हो जाएगा पी टू, इसको मैं ऐसा करता हूँ यहाँ टी वन बोल देता हूँ, तो ये टेम्परेचर कौन सा वाला टी वन वाला, P two delta V, delta V हो जाएगा मेरे पास फाइनल, फाइनल क्या है V one minus two V one, तो ये हो जाएगा minus P two V one, ये हो गया। अब यहाँ पर पी टू और we one, okay, और यहाँ पर ये जो है एन आर टी वन को, एन आर टी को, टी वन को, टी वन को इन्होंने क्या बोला, इनिशियल टेम्परेचर टी था ना, तो यहाँ पे T one equals to T, तो इसको तो टी लिख दिया। फिर पी वन we one को मैं क्या लिख सकता हूँ, पी वन we one को मैं लिख सकता हूँ एन आर टी। यहां पर ध्यान रखना जब वॉल्यूम डबल होगा तो प्रेशर कितना हो जाएगा आधा, तो पी टू कितना है पी वन बाई टू है ना, तो इस पी टू को भी लिखो आप पी वन बाई टू और माइनस ऑफ we one, तो ये आ जाएगा minus P one V one upon two यानी कि N R T by two minus में। अब यहाँ टोटल वर्क कितना हो जाएगा एन आर टी, ये T one N R T L N two minus half, तो N R T L N two minus half, fourth option यहाँ करेक्ट है। एक पॉजिटिव वर्क, देखो यहाँ ऑप्शन क्रॉस चेक करो, जीरो वर्क तो कभी नहीं आएगा, दोनों वर्क पॉजिटिव नहीं आएंगे, एक वर्क तो नेगेटिव आएगा कंफर्म। यहाँ पे देखो इन्होंने एक ही प्रोसेस का वर्क दिया, दो प्रोसेस का दिया ना, तीनों ऑप्शन गलत, एक जो बचाओ सही है फिर, है ना। बस ध्यान रखना प्लस माइनस का कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। टोटल वर्क जो है वो एक प्रोसेस का पॉजिटिव क्योंकि वॉल्यूम बढ़ रहा है, और जिसमें वॉल्यूम कम हो रहा है उसका वर्क नेगेटिव। ओके बच्चों, 28 में आपको देखो इन्होंने क्या बोला है, यहाँ पे आपको आइसोथर्मल में क्या है, टेम्परेचर कांस्टेंट है, फिर उसका isochoric volume constant, adiabatic heat content constant, isobaric pressure constant. तो ये तो सिंपल हो गया, ए का 2, बी का 3, ए का 2, बी का 3, सी का 4, डी का 1, यानी कि सेकंड ऑप्शन। बच्चों अपना अगला आता है 29 क्वेश्चन, जिसमें आपको मीन फ्री पाथ कैलकुलेट करना है ऑक्सीजन मॉलिक्यूल के लिए। टेम्परेचर कितना है 27, प्रेशर इतना और मॉलिक्यूल डायमीटर इतना आपको मानना है। देखो लैम्डा का बेसिक फॉर्मूला क्या होता है मीन फ्री पाथ का, one upon root two pi D square N by V. N by V का मतलब होता है नंबर डेंसिटी ऑफ मॉलिक्यूल, ठीक है। अब हमें पता है पी वी इक्वल्स टू क्या होता है एन के टी, तो एन बाई we क्या हो जाएगा पी बाई के टी। तो यहाँ पे आप रख दो one upon root two pi D square P by K T. तो ये कितना हो जाएगा, K T root two pi D square P. अब इसमें केवल आपको वैल्यू पुट करनी है, चलो वैल्यू पुट करके सॉल्व करें। तो के की वैल्यू 1.38 माइनस 23, टी की वैल्यू 300 केल्विन, रूट टू पाई, डी कितना है डायमीटर 0.3 नैनोमीटर, यानी कि 3 into ten to the power minus ten का स्क्वायर, और ये आ जाएगा मेरे पास इधर pi D square rho P कितना है 1.01 टेन टू the power 5, तो ये हो जाएगा 1.38 इंटू थ्री रूट टू पाई थ्री का स्क्वायर नाइन, और इधर पावर आएगी माइनस ट्वेंटी थ्री, थ्री हंड्रेड की पावर कितनी है टू, तो minus twenty three plus two, minus twenty ऊपर जाके बनेगा प्लस ट्वेंटी और माइनस पाँच, तो इससे ही कटेगा तीन बार, बाईस और तीन ये होता है ऑलमोस्ट टेन, तो one point three eight root two almost ten के आसपास, टेन से थोड़ा सा कम आएगा, ऐसे नाइन पॉइंट कुछ आएगा, नाइन पॉइंट एट मान लेते हैं चलो अपन, सॉरी थ्री पॉइंट फोर्टीन और नाइन पॉइंट फोर टू आएगा, और इधर आ जाएगा मेरे पास नाइन पॉइंट फोर टू और रूट टू, और टेन टू दी पावर कितना बचेगा, माइनस तीन, तो माइनस तीन और माइनस पाँच, तो माइनस तीन और माइनस पाँच माइनस आठ और दो, तो माइनस छः, ये हो जाएगा वन पॉइंट थ्री एट, और ऑलमोस्ट ये भी इतना ही आएगा, नाइन पॉइंट फोर टू को वन पॉइंट फोर वन से मल्टीप्लाई करोगे तो वन पॉइंट थ्री ऑलमोस्ट मान लेता हूँ मैं, ten to the power minus six. तो इसको जब तुम काटोगे तो ये ऑलमोस्ट कितनी बार कटेगा, माइनस सिक्स नहीं माइनस तीन, तो ये बचेगा बाईस और एक माइनस सिक्स, माइनस सिक्स आ गया, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा तो माइनस सिक्स और ये रूट टू थर्टीन बचेगा इधर, सॉरी थर्टीन, तो ये माइनस सेवन आ जाएगा, थर्टीन लिखो इसको, थर्टीन से almost ten times cancel out होगा, तो इसको मैं लिखता हूँ यहाँ पर one point three eight one point thirteen into ten power minus six, तो ये ऑलमोस्ट हंड्रेड टाइम्स कैंसिल हो जाएगा, ten to the power minus nine और लिख दो, तो हंड्रेड नैनोमीटर के आसपास का ऑप्शन आएगा जो कि अपना फर्स्ट ऑप्शन बन रहा है। तो एग्जैक्ट मत करो, ऑप्शन दूर दूर है, आप अप्रोक्सीमेशन करो, कैलकुलेशन में कोई दिक्कत नहीं है। ओके बच्चों, तो इसके साथ अपना ये क्वेश्चन नंबर 29 जो है वो कंप्लीट होता है। नोट करें इसको।
इसके बाद आते हैं हम क्वेश्चन नंबर थर्टी पे। देखो क्वेश्चन नंबर थर्टी में आपको क्या दिया हुआ है, एक गैस के लिए वाइब्रेशनल मोड आपको दिए हुए हैं, कितने वाइब्रेशनल मोड हैं, टू वाइब्रेशनल मोड, दो वाइब्रेशनल मोड मतलब कि जो वाइब्रेशन की डिग्री ऑफ फ्रीडम हो जाएगी वो दो इंटू दो चार, टोटल डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना हो जाएगा, ट्रांसलेशन, रोटेशन और वाइब्रेशन। ट्रांसलेशन की तीन सभी के लिए होती है, पॉलीएटॉमिक गैस के लिए तीन रोटेशन की माननी है और चार वाइब्रेशन की, तो एफ कितना हो जाएगा टेन। तो गामा जिसको इन्होंने यहाँ बीटा बोला हुआ है, सीपी बाई सीवी क्या हो जाएगा one plus two by F, तो वन प्लस टू बाई टेन यानी कि वन पॉइंट टू, तो वन पॉइंट टू मेरा ऑप्शन हो जाएगा थर्टी। ओके बच्चों, फिर उसके बाद आता है thirty one, which of the correct option depicting two different thermodynamic process. दो अलग अलग थर्मोडायनेमिक प्रोसेस को दिखाने वाले यहाँ ऑप्शन कौन से हैं? तो देखो पहला ऑप्शन यहाँ दिया हुआ है एडियाबेटिक और आइसोथर्मल। तो यहाँ पर देखो दो अलग अलग प्रोसेस दिखाने का मतलब ये है कि दोनों में ग्राफ भी सही होने चाहिए। आइसोथर्मल का ग्राफ यही होता है, लेकिन ये ग्राफ तो गलत है, है ना, तो ये ऑप्शन भी गलत हो गया। आइसोथर्मल का ग्राफ ऐसा नहीं होता, गलत। एडियाबेटिक का भी देखो पीटी ग्राफ की बात करते हैं, यहाँ तो टेम्परेचर चेंज हो रहा है, प्रेशर कांस्टेंट है, ये ग्राफ गलत है, ये भी ऑप्शन गलत हो गया। आइसोथर्मल का सही है, टेम्परेचर कांस्टेंट। एडियाबेटिक में जब वॉल्यूम बढ़ाते हैं तो टेम्परेचर कम होता है और टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो वॉल्यूम कम होता है, तो ये ग्राफ या तो इधर जाएगा, टेम्परेचर बढ़ेगा, वॉल्यूम कम होगा, तो ये सही है, है ना। और आइसोथर्मल में देखो टेम्परेचर कांस्टेंट, एडियाबेटिक में प्रेशर टेम्परेचर दोनों एक साथ बढ़ते हैं, तो ये भी सही है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो गया मेरा, सी और डी, फर्स्ट ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। ओके बच्चों, नेक्स्ट आता है engine take five mole of air at twenty degree centigrade at one A T M, compress it adiabatically to one tenth of original volume. Air को आपको डाई एटॉमिक गैस मानना है रिजिड मॉलिक्यूल के साथ, तो डायटोमिक गैस रिजिड मॉलिक्यूल के साथ मानने का मतलब क्या हुआ, एफ कितना आ जाएगा, तीन ट्रांसलेशन, दो रोटेशन और वाइब्रेशन जीरो, तो एफ आएगा पांच। Change in its internal energy during process come out to be x joule. अब यहाँ पे आपने एडियाबेटिकली कंप्रेस किया वन टेंथ वॉल्यूम तक, तो जो इंटरनल एनर्जी का चेंज है वो माइनस ऑफ वर्क डन के बराबर है। वर्क डन कितना हो जाएगा, P one V one minus P two V two gamma minus one, या इसी को मैं ऐसे लिख सकता हूं, यहाँ पर टेम्परेचर जो है इन्होंने दिया अपन को, प्रेशर दिया हुआ है, तो इनिशियल टेम्परेचर पता है, प्रेशर पता है, मोल पता है। बाद में इन्होंने वॉल्यूम का कितना चेंज किया, इतना चेंज किया, तो हम यहाँ पर इसका इनिशियल PV equals to nRT use करके इनिशियल टेम्परेचर पता है, तो एनआरटी और वॉल्यूम कितना दिया इन्होंने, वन बाई टेन किया हुआ है, कंप्रेस किया ना, तो टीवी का इक्वेशन लगाएं तो T V to the power gamma minus one, T two V two की power gamma minus one. T one कितना है टू नाइनटी थ्री, we one कितना है यहाँ पर, तो ये टू नाइनटी थ्री हो जाएगा। We one और we to कितना है, we to है we one का वन बाई टेन टाइम्स, गामा हो जाएगा seven by five minus one, तो ये हो जाएगा टू नाइनटी थ्री टेन की पावर टू बाई फाइव, ये क्या हो जाएगा टी टू। तो टेम्परेचर चेंज यहाँ पर निकालेंगे तो इसके फॉर्मूला को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, minus of N R T one minus T two upon gamma minus one. अब यहाँ पर आपको एन कितना दिया हुआ है, पाँच मोल, आर होता है twenty five by eight, delta T initial कितना था two ninety three minus two ninety three into ten की पावर टू बाई फाइव, गामा कितना हो जाएगा इस केस में, गामा हो जाएगा मेरे पास यहाँ पर eight, seven by five minus one. इसके बाद बच्चों आपको प्योरली यहाँ पर एक कैलकुलेशन सॉल्व करनी है। तो कैलकुलेशन जब आप इसकी सॉल्व करोगे तो आपका आंसर यहाँ पे जो बनेगा, ये जो टेम्परेचर आपका आएगा two ninety three ten power two by five, ये आएगा सॉल्व करने पे seven thirty five point nine eight, जिसको ऑलमोस्ट सेवन थर्टी सिक्स आप बोल सकते हो। सेवन थर्टी सिक्स और इनिशियल टू नाइनटी थ्री को आप माइनस करोगे तो आपका टेम्परेचर का चेंज कितना आएगा, ये आएगा फोर फोर्टी थ्री। तो फोर फोर्टी थ्री का चेंज यहाँ पे आ जाएगा, इस पूरे को आप लिख दो फोर फोर्टी थ्री का चेंज माइनस में, क्यों, क्योंकि यहाँ पे कंप्रेशन के ओवरऑल वर्क नेगेटिव आएगा। अब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपका जो फाइनल आंसर यहाँ बनेगा बच्चों सॉल्व करने पे, वो बनेगा, जो फाइनल आंसर आएगा that will be 46 kilo joule. तो इस केस में आपका जो फाइनल आंसर आएगा सॉल्व करने पे वो आएगा 46 किलो जूल। ओके बच्चों, नोट करें यहाँ तक। बच्चों 33 क्वेश्चन में आपको पूछा है minimum possible work done by refrigerator in converting 100 gram of water at 0 degree centigrade to ice. देखो जब पानी को आइस में बदलना हो तो कितनी हीट निकलनी होती है, हीट जो निकलेगी पानी में से वो हो जाएगा एम इंटू एल, और हमें पता है जब पानी आइस में बदलता है तो वो पर ग्राम 80 कैलोरी हीट रिलीज करता है। तो यहाँ 100 और ये हो जाएगा 80 कैलोरी पर ग्राम, और इधर भी चाहो तो ग्राम लिख दो, तो ये हो जाएगा 8000 calorie. This is what delta Q.
8000 कैलोरी हीट तो हमें निकालनी है पानी में से। फिर इसने बोला है कि इसमें जो टेम्परेचर है वो कितना है, 27। तो यहाँ पे जो एफिशिएंसी है इंजन की वो कितनी हो जाएगी, 1 minus T two by T one, यानी कि 1 माइनस 0 डिग्री सिंक का टेम्परेचर यानी कि 273 प्लस 0 और इधर 273 प्लस 27 माइनस करोगे तो 27 बाई 300, ये तो आ जाएगा ईटा। फिर beta plus one, eta beta plus one कितना होता है 1, तो बीटा हो जाएगा 300 बाई 27 माइनस this, तो ये हो जाएगा मेरे पास 273 बाई 27। बीटा को हम कैसे डिफाइन करते हैं, work done, Q two by work done, तो Q two divide by work done ये कितना है 273 बाई 27। क्यू टू क्या होता है, वो हीट जो आपको एक्सट्रैक्ट करवानी है, डब्ल्यू जो वर्क होता है, और टोटल सराउंडिंग को कितना मिलता है क्यू वन, तो क्यू टू यहां से आ जाएगा मेरे पास 273, बीटा जो है वो यहाँ पर इतना है ना, तो 273 ये आ जाएगा क्यू टू, डब्ल्यू आ जाएगा 27 बाई 273 इंटू 800। तो ये जो सॉल्व करने पे आएगा आपके पास वो आ जाएगा ऑलमोस्ट 791। तो 791 ऑलमोस्ट आ रहा है, तो आपके पास W आ गया। अब Q1 आपसे पूछा है कि सराउंडिंग को कितनी हीट जाएगी, सराउंडिंग को हीट जाएगी Q2 plus W, यानी कि 8000 तो आइस में से निकाली और 791 वर्क जो है वो इंजन ने किया, तो 8791 इंजन मतलब यहाँ रेफ्रिजरेटर, ओके। तो यहाँ पे जो टोटल सराउंडिंग में हीट जाएगी वो जाएगी 8791 कैलोरी, ओके बच्चों। फिर नेक्स्ट आता है closed vessel contains 0.1 mole of monatomic ideal gas at 200 Kelvin. 0.5 mole of same gas added to this, तो इक्विलिब्रियम टेम्परेचर आपको बताना है। तो हमें पता है F by two N R T, यहां देखो सेम गैस अपन ने इसमें ऐड कर दी, F by two N one plus N two R T. देखो सेम गैस का मतलब क्या है, डिग्री ऑफ फ्रीडम सेम होना, तो यहां पर क्या हो जाएगा N one T one plus N two T two upon N one plus N two. ये कौन सा रूल था बेटा, इनिशियल एनर्जी और फाइनल एनर्जी को इक्वल करने वाला। तो ये हो जाएगा एन वन, एन वन कितना है मेरे पास यहाँ पर 0.1 मोल 200 केल्विन पे है, फिर उसके बाद 0.05 मोल और आपने जोड़ दिया 400 केल्विन पे, टोटल कितना हो जाएगा 0.15, 20 प्लस ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 40 यानी कि 60 डिवाइड बाय 0.15, तो ये रहेगा 80 डिवाइड बाई 15 बाई this, तो यहाँ पर ही आ जाएगा मेरे पास 80 बाई 15, यानी कि 3 से काटोगे तो ये आएगा ऑलमोस्ट 5 से काटो तो 1600 बाई 3, तो सॉल्व करने पे आंसर बन जाएगा अपने पास, एक बार चेक कर लेते हैं इसको, 0.1 से 20 और ये आ जाएगा 0.05, ओके ये 20 भी 20 ही आएगा, तो इधर 20 तो 4000 बाई 15, तो यहाँ पर सॉल्व करने पे 4000 बाई 15, तो ये ऑलमोस्ट 266.67 यानी कि अप्रोक्सीमेटली 267 आपका आंसर बनेगा। ओके बच्चों, फिर आता है 35, change in the magnitude of volume of ideal gas when a small addition pressure, additional pressure delta P is applied to constant temperature at the same is same as the change when the temperature is reduced by small quantity delta T at constant pressure. तो इन्होंने बोला है कि वॉल्यूम में चेंज जो हो रहा है कब, जब आप टेम्परेचर सेम रखते हुए प्रेशर बढ़ाते हो। तो देखो टेम्परेचर सेम रखते हुए जब हम प्रेशर बढ़ाते हैं तो ये क्या हो जाएगा मेरे पास, टेम्परेचर अगर कांस्टेंट हो तो V inversely proportional to P होता है। और जब यहाँ बोल रहे हैं कि कांस्टेंट, और ये बोल रहे हैं कि जब टेम्परेचर रिड्यूस करते हो कांस्टेंट प्रेशर पे, जब प्रेशर कांस्टेंट हो तो V जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू T होता है। तो initial temperature and pressure of gas जो है वो इतना है, तो आपको डेल्टा T और डेल्टा P का रिलेशन C की टर्म्स में बताना है। तो यहाँ पर देखो सबसे पहले तो बात करते हैं, आप जब यहाँ इस तरह से बोल रहे हो तो डेल्टा V अपॉन V कितना हो जाएगा, minus delta P upon P, okay. और यहाँ पर डेल्टा V upon V दूसरे केस में कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा डेल्टा T upon T। फिर यहाँ पर आपको बोला है कि थोड़ा सा एक्स्ट्रा प्रेशर लगाने पर होने वाला वॉल्यूम का चेंज और थोड़ा सा टेम्परेचर कम करते हो तो जो वॉल्यूम का चेंज होता है वो सेम होता है। गैस का इनिशियल टेम्परेचर और ये दिया हुआ है, तो यहाँ पर देखो सबसे पहले दोनों को अगर आप इक्वल करोगे तो आप कैसे बोल सकते हो, delta P upon P is delta T upon T. आपसे क्या पूछा है बेटा, delta T is T by P delta P. अब कंपेयर करो डेल्टा टी इस पूरे को इन्होंने क्या बोला है सी, तो कंपेयर करने पे सी क्या आ जाएगा मेरे पास, सी आ जाएगा टी बाई पी। अब सी है टी बाई पी, टी की वैल्यू कितनी है, टी की वैल्यू आपको दिया हुआ है 300 केल्विन 2 एटीएम, तो यहाँ पे 2 केल्विन और ये एटीएम सॉल्व करने पे कितना आ जाएगा बेटा 150 केल्विन अपॉन एटीएम।
तो ये सी की वैल्यू आ जाएगी 150 केल्विन अपॉन एटीएम, यानी कि 150 आपका आंसर आ जाएगा। ओके बच्चों, 36, 36 में नाइट्रोजन जो है वो 300 टेम्परेचर पे है, टेम्परेचर जिसमें आरएमएस स्पीड H2 की और आरएमएस स्पीड नाइट्रोजन की इक्वल होगी, तो VH2 RMS और V nitrogen RMS। H2 के लिए क्या हो जाएगा अपने पास, आरएमएस स्पीड होता है root three R T by M, तो ये हो जाएगा थ्री आर टी। अभी किसका H2 का लिख रहे हैं, the temperature at which RMS speed of H2, तो आ-, अपन को H2 का टेम्परेचर बताना है, इसका मोलर वेट हो जाएगा टू थ्री आर, इसके लिए कितना है 300 डिग्री सेंटीग्रेड को कन्वर्ट करो 300 प्लस 273, ये कितना हो जाएगा डिवाइड बाई 28। तो इस केस में जब आप सॉल्व करोगे 28 यहां रखो, सॉल्व करोगे तो टी कितना आ जाएगा 573 बाई 14, और 3 से 3 कट गया, इधर 14 आ जाएगा, इधर ये आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे 573 बाई 14 ये ऑलमोस्ट अपने पास जो बनेगा सॉल्व करने पे कितना बनेगा बच्चों, तो 40 चार चौदह छप्पन, तो 4, फिर मेरे पास बचेगा एक 13, तो ऑलमोस्ट पॉइंट, अ, फोर्टी पॉइंट फिर 9 के बाद, अ, तो 40.9 नहीं कि ऑलमोस्ट 41 आ जाएगा आंसर आपका। ओके बच्चों, तो यहाँ पे आपका इजीली ये सिंपल सा क्वेश्चन है फॉर्मूला बेस्ड। बच्चों अगला 37 क्वेश्चन, इसमें आपको एक कंटेनर डिवाइड किया गया है दो चैम्बर में, पहला चैम्बर 4.5 लीटर का और दूसरा चैम्बर 5.5 लीटर का। पहले में 3 मोल गैस, दूसरे में दो, अ, दो एटीएम पे और दूसरे में दो मोल गैस, अ, तीन, चार मोल गैस 3 एटीएम पे। आपको बताना है पार्टीशन हटाने के बाद इनका कॉमन प्रेशर क्या होगा। तो देखो इस केस में हमें यहाँ पे गैस के बारे में नहीं बताया कि गैस किस टाइप की है दोनों चैम्बर में, तो अगर नहीं बताया जाए आपको सेम मानना है, ठीक है। तो इस केस में गैस सेम मानना है दोनों तरफ। हमें पता है कि U1 plus U2 equals to U final, ऐसे ही होगा। U1 क्या हो जाएगा F by two N R T one और ये हो जाएगा F by two N R T two. अब आपको नंबर ऑफ मोल भी नहीं बताया, इधर लिख दोगे आप F by two N one plus N two R T. तो N one plus N two R T इसको मैं ऐसा लिख देता हूँ पी फाइनल वी फाइनल, तो F by two P V, और ये हो जाएगा मेरे पास F by two P one V one और F by two P two V two. F by two हटा दो, गैस जो है वो सेम टाइप की, इसलिए पी वन कितना दिया आपको, पी वन आपको दिया है, अ, कितना टू ए टी एम, तो टू ए टी एम और यहाँ पे आपको पी कितना दिया है, अ, वी दिया हुआ है साढ़े चार, फिर इधर P2 दूसरा वाला कितना दिया है थ्री एटीएम और V2 दिया है साढ़े पांच। वॉल्यूम बाद में कितना हो जाएगा साढ़े चार प्लस साढ़े पांच, तो नौ और साढ़े सोलह डिवाइड बाय दस, तो कितना आ जाएगा twenty five point five by ten. इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ twenty five into ten to the power minus one, तो ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव, तो इस केस में ten to the power minus one, तो इस केस में अपना आंसर क्या आ जाएगा, राउंड ऑफ इसको आप करोगे तो twenty five into ten to the power minus one, तो एक्स की वैल्यू जाएगी ट्वेंटी फाइव। ओके बच्चों, बच्चों थर्टी एट में एक मोनोएटॉमिक गैस आपको दी गई है जिसका मास फोर you दिया हुआ है, इसका मतलब इसका मोलर मास कितना हो जाएगा फोर ग्राम। फिर इसमें कंटेनर में है जिसकी वेलोसिटी आपको दी गई है, कंटेनर को अचानक रोका गया है और आपको टेम्परेचर का चेंज बताना है, तो जो भी हाफ एम वी स्क्वायर यानी कि काइनेटिक एनर्जी थी वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, F by two N R delta T यानी कि इंटरनल में कन्वर्ट हो जाएगी। एन को आप कैसे लिखोगे, एन को आप लिखोगे मास बाई मोलर मास, तो इससे ये मास से मास कटेगा, हाफ से हाफ कटेगा, डेल्टा टी कितना हो जाएगा, डेल्टा टी हो जाएगा V square M upon F R. V square कितना हो जाएगा यहाँ पर नाइन हंड्रेड, ये हो जाएगा four ten to the power minus three, four ten power three, four ये यूनिट है, तो फोर यूनिट यानी कि जो आप जनरल स्टैंडर्ड यूनिट रखते हो उसी में, तो फोर ये ग्राम नहीं बस फोर यू, यू मतलब यूनिट। उसके बाद यहाँ पर ये हो जाएगा एफ थ्री और आर, तो ये कितना हो जाएगा three six double zero divide by three R. Okay बच्चों, तो यहाँ पे अपना डेल्टा टी कितना आ जाएगा three six double zero three R, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी थ्री सिक्स डबल जीरो। ओके, उसके बाद थर्टी नाइन, थर्टी नाइन में initially a gas of diatomic molecule contained in a cylindrical of volume V1 at pressure P1, temperature 250 Kelvin. Assuming 25% of molecule gets disassociated, causing a change in number of molecule. तो नंबर ऑफ मोल, अब देखो पहले मोल थे मान लो n, अब उसमें से 0.75 तो अभी उतना ही है, लेकिन बचा हुआ 0.25 जो मॉलिक्यूल्स थे वो एटम में डिवाइड हुए, तो उनसे डबल, तो 0.25 का डबल हो जाएगा, तो यहाँ अब टोटल नंबर ऑफ मोल कितना आ जाएंगे 0.75 n plus 0.25 into two N, तो टोटल हो जाएगा 1.25 एन, ये एन डैश। तो नंबर ऑफ मोल जो है वो, अ, फाइव बाई फोर टाइम्स होंगे।
अब ये बोल रहे हैं कि P2 और P1 का रेशियो बताना है। P2 by P1 N two R T divide by V two और ये हो जाएगा N one R T divide by V one. N two कितना है यहाँ पे, एन टू है one point two five N, R T कितना है, टी है मेरे पास टू थाउजेंड केल्विन, we to कितना है टू we one, ये कितना आ जाएगा एन टू फिफ्टी और आर भी लिखो तो आर तो कट जाएगा फिर बाई we one. अब देखो एन से एन खत्म, आर से आर खत्म, we one से we one खत्म, तो ये आ जाएगा मेरे पास one point two five, two thousand, two fifty और टू, तो ये कटेगा चार बार, तो ये आंसर आ जाएगा पाँच। तो इसमें आंसर आ गया अपना पाँच, सिंपल आंसर। फोर्टी में आपको यहाँ पर इंजन की इफिशियंसी बताना है, तो इंजन की इफिशियंसी के लिए सबसे पहले आपको टोटल वर्क निकालना पड़ेगा। तो वर्क क्या हो जाएगा, एरिया, एरिया हो जाएगा मेरे पास three P naught minus P naught, और वॉल्यूम कितना हो जाएगा two V naught minus V naught. तो ये हो जाएगा मेरे पास total two P naught V naught, ये तो हो जाएगा वॉल्यूम, अ, वर्क डन। फिर उसके बाद एरिया, अ, एनर्जी जो एब्जॉर्ब वाली आप निकालोगे बच्चों, तो एब्जॉर्ब्ड एनर्जी आ जाएगा मेरे पास W A B W C D. A B की एनर्जी कितनी आ जाएगी, देखो कांस्टेंट वॉल्यूम पे क्या हुआ, प्रेशर डबल हुआ, मतलब टेम्परेचर भी डबल होगा। तो यहाँ ऐसा करो टेम्परेचर मान लो टी नोट, तो यहाँ प्रेशर डबल, अ, ट्रिपल किया तो टेम्परेचर भी ट्रिपल थ्री टी नोट। फिर वॉल्यूम डबल किया तो टेम्परेचर कितना हो जाएगा उसका डबल सिक्स टी नोट। तो मेरे पास यहाँ पर क्यू ए बी और Q B C, A B क्या हो जाएगा मेरे पास N C V delta T यानी कि three T naught minus T naught, और फिर आएगा N C P six T naught six minus three, तो ये कितना हो जाएगा मेरे पास थ्री टी नोट। तो इससे मेरे पास एन सी पी, अब एन सी वी को क्या लिखूंगा, F by two R two T naught, ये हो जाएगा N C P F by two plus one R थ्री टी नॉट. तो एफ कितना है यहाँ पर, मोनोएटॉमिक है ना, तो ये हो जाएगा three by two into two P V, ये हो जाएगा three by two plus one five by two, तो five by two into three P V, तो तीन प्लस साढ़े सात पीवी यानी कि साढ़े दस पीवी यहाँ डाल दो, तो ये इफिशियंसी क्या हो जाएगा, W by Q absorbed, Q absorbed कितना हो जाएगा यहाँ पर two P naught V naught divide by ten by five P naught V naught, तो ये आएगा आपके पास two by ten point five, hundred से मल्टीप्लाई कर लो, इफिशियंसी क्या परसेंटेज में निकालना है, तो ये हो जाएगा मेरे पास four by twenty one, four hundred by twenty one, four hundred by twenty one almost nineteen के आसपास बनेगा, तो नाइनटीन परसेंट जो है आपका ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर नाइनटीन परसेंट। ओके बच्चों, तो फोर्टी टू का ऑप्शन नाइनटीन। फिर इसके बाद आता अपने पास फोर्टी वन, फोर्टी वन में बोला है रिवर्सिबल हीट इंजन जो है वो वन फोर्थ हीट इनपुट को वर्क में कन्वर्ट करता है। देखो जितना भी इनपुट लिया उसका वन फोर्थ जो है वो वर्क में कन्वर्ट होगा, थ्री फोर्थ जो है वो बाहर चला जाएगा। तो इफिशियंसी कितना हो जाएगा, वर्क डिवाइड बाय क्यू, है ना, वन फोर्थ वर्क में कन्वर्ट हुआ यानी कि क्यू बाई फोर यानी कि वन बाई फोर, तो इफिशियंसी is one by four, ये आ गया। टेम्परेचर सिंक का रिड्यूस किया फिफ्टी टू से तो इफिशियंसी डबल हो जाती है। इफिशियंसी डबल का मतलब इसकी डबल करना, तो हाफ की डबल, वन बाई फोर की डबल कितना होता है, ये हो जाएगा टू टाइम्स ऑफ ईटा यानी कि one minus T two minus fifty two divide by T one is two times of one by four. तो इसमें आपको सिंक का टेम्परेचर बताना है, तो यहाँ पे सबसे पहले तो वन बाई फोर के लिए one minus T two by T one, ठीक है। अब यहाँ पर तो टी टू टी वन का रिलेशन कितना आ जाएगा मेरे पास, टी टू आएगा, T two by T one is three by four, तो यहाँ टी वन कितना है four by three T two, ये आ गया। तो यहाँ पर अब टी वन की जगह आप लिख दो four by three T two. आपको सोर्स का टेम्परेचर पूछा है ना, तो अपन टी टू को रिप्लेस करते हैं, चलो टी टू को रिप्लेस करते हैं टी वन की टर्म्स में, तो T two is what three by four T one, तो यहां लिखो टी टू को three by four T one minus fifty two, इधर टी वन ले लो साथ में, और इधर टी वन को क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो ये कितना हो जाएगा T one by two. Solve करो इसमें बच्चों तो ये हो जाएगा T one by four plus fifty two is T one by two, तो T one by four is fifty two, T one is two zero eight. तो यहाँ पे जो टेम्परेचर आएगा वो कितना आ जाएगा, 208। इजीली आंसर आ रहा है बेटा। फिर इसके बाद next 42, root mean square velocity of molecule of a given mass of gas at 27 degree centigrade and 1 atm pressure is 200 meter per second. तो यहाँ पे root mean square velocity of molecules of given mass of gas ये आपको दिया हुआ है। फिर RMS speed of molecule of gas is pressure this. तो यहाँ पे आरएमएस स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है, थ्री आर टी बाई एम। पहले वाले केस में इन्होंने अपन को टेम्परेचर दिया हुआ है, दूसरे वाले केस में इन्होंने प्रेशर भी दिया हुआ है, टेम्परेचर भी दिया है। प्रेशर से कोई मतलब ही नहीं है। तो यहाँ पर पहले वाले की स्पीड अगर 200 आ रही है, बाद में we dash मान लो, पहले वाला टेम्परेचर कितना है 273 प्लस 27 और बाद में 273 प्लस 127, यानी कि थ्री बाई फोर रूट में, तो we dash कितना हो जाएगा फोर बाई थ्री रूट में और 200। तो यहाँ पर ये हो जाएगा two into two hundred divide by root three, यानी कि four hundred divide by root three. तो मेरा ऑप्शन यहाँ कौन सा हो जाएगा बेटा, 400। ओके, फिर आता है 43 question, volume V of given mass of monatomic gas changes with temperature T according to relation V is K T to the power two by three. हमें वर्क बताना है जब 90 केल्विन टेम्परेचर चेंज करें। देखो वर्क का फॉर्मूला क्या होता है, P डॉट dV, लेकिन यहाँ वॉल्यूम चेंज तो नहीं पता है ना, तो इसका पहले तो डिफरेंशिएशन कर लो, K two by three T की power minus one by three D T. तो यहाँ P को लिखो N R T upon V और डी वी। तो यहां से आपके पास एन आर टी वी आ जाएगा के टू की पावर टी की power two by three, D V कितना आ जाएगा के टू बाई थ्री टी की power minus one by three D T. अब देखो बेटा टू बाई थ्री ऊपर जाके minus one by three, T पूरा कट गया, क्या आया के से के कट गया, तो ये बचेगा मेरे पास two by three N R बाहर, अंदर बचेगा डी टी। तो डी टी का चेंज मतलब कि टी वन से टी टू, अब ये कितना आ जाएगा, देखो टू बाई थ्री एन कितना दिया आपको यहाँ पर, गिवन मास ऑफ गैस, तो यहाँ पे given mass of gas changes with temperature according this relation. तो यहाँ पर आपको N R T two minus T one कितना दिया है, 90 केल्विन का डिफरेंस दिया हुआ है, तो ये कितना हो जाएगा आपके पास 60 एन आर। तो यहाँ पर जो एक्स की वैल्यू आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी बेटा, 60 इस केस में। कोई कंफ्यूजन यहाँ तक? और नंबर ऑफ मोल्स यहाँ पे फिर बाय डिफॉल्ट आपको 1 लेने, कुछ नहीं दिया जाए तो। ओके बेटा, फिर उसके बाद आता अपने पास 44। 44 में आपको एक mole diatomic gas perform work Q by five when heat Q is supplied to it. Q में से Q by five तो वर्क हो गया, तो डेल्टा U कितना हो जाएगा, है ना, ये तो वर्क है और ये डेल्टा U हो गया। Molar heat capacity during this transformation is this. तो मोलर हीट कैपेसिटी बेटा अपन कैसे निकालते हैं, देखो C का फॉर्मूला होता है delta T upon delta Q upon N delta T, यही होता है। अब यहां पर डेल्टा U को मैं क्या लिखूंगा, F by two N R delta T. तो यहां पर four Q by five, F कौन सा यहाँ पर डायटोमिक है तो five by two N R delta T. तो यहाँ पर एन डेल्टा टी की वैल्यू कितना हो जाएगा, eight Q by twenty five R. इस वैल्यू को आप यहां पुट कर दो तो Q upon eight Q by twenty five R, तो ये कितना हो जाएगा twenty five R by eight. तो x की जगह क्या आ रहा है मेरे पास, x की जगह आ रहा है 25, ये मेरा ऑप्शन हो जाएगा 25। ओके बच्चों, तो सिंपल आपको ध्यान रखना है जो इंटरनल एनर्जी का चेंज होता है वो हमेशा F by two N R delta T से ही दिया जाता है, चाहे प्रोसेस कोई सी भी हो। उसके बाद अपना 45 क्वेश्चन, हीट इंजन जो है वो टेम्परेचर सोर्स का इतना है in order to have 60% efficiency. 60% efficiency का मतलब हो जाएगा 60 बाई 100, 6 बाई 10, तो 1 minus T two by T one is six by ten. 1 minus T two कितना है, टी टू है सोर्स का तो अपन को दिया है, टी टू पूछा है, तो सोर्स का कितना है 273 प्लस 127, 400, तो ये कितना हो जाएगा two by three, two by five, One minus three by five is T two upon four hundred, four hundred और टू बाई फाइव, तो ये पाँच से कटेगा एटी टू वन सिक्सटी, तो टी टू is one sixty. यहाँ पर अपना जो टेम्परेचर आ रहा है वन सिक्सटी। अब इसमें यहाँ पर टेम्परेचर वन सिक्सटी केल्विन में आ रहा है, तो इसको मैं डिग्री सेंटीग्रेड में कन्वर्ट करूँ तो टी टू कितना आ जाएगा मेरे पास, ये आ जाएगा T two two seventy three plus centigrade, ये होता है केल्विन, तो केल्विन का मतलब वन सिक्सटी, तो यहाँ पर सी कितना आ जाएगा मेरे पास वन वन टू माइनस में डिग्री सेंटीग्रेड। इसका मतलब यहाँ पर जो टेम्परेचर है सिंक का वो minus one twenty seven degree, one twelve degree centigrade आएगा। ओके बच्चों, वन ट्वेल्व नहीं वन थर्टीन, ओके, तो ये वन थर्टीन डिग्री सेंटीग्रेड यहाँ पर अपना ऑप्शन बन जाएगा, ठीक है। और आपको खाली इंटीजर में वैल्यू बतानी है तो वन थर्टीन डिग्री सेंटीग्रेड। ओके बेटा, फिर उसके बाद अपना ये यहाँ पे जो है लास्ट क्वेश्चन जो है वो 45 होता है, जो कि कंप्लीट होता है। तो इस तरह से आपका यहाँ पर जो है डिस्कशन THERMODYNAMICS और केटीजी के क्वेश्चंस का कंप्लीट होता है। इन सारे क्वेश्चंस की सीरीज में आपने देखा बच्चों की जो क्वेश्चंस है वो ज्यादातर क्वेश्चन, ज्यादातर मतलब मान लो कि कोई एक दो क्वेश्चन में थोड़ा सा हमें सोचना पड़ता है, बाकी सारे क्वेश्चंस जो है वो फॉर्मूला बेस्ड हैं। उम्मीद करता हूं आप इस तरह की प्रैक्टिस को JEE Main के लिए जो है बिल्कुल इस आसान लेवल की प्रैक्टिस करनी है। और जितने भी CLC के यूट्यूब चैनल पे कंटेंट है, चाहे वो आपकी GuruNEETi JEE प्रीवियस क्वेश्चंस की हो, चाहे वो टेस्ट के सॉल्यूशंस हो, उन सबको ध्यान से देखें। काफी सारा कंटेंट यहाँ पे अवेलेबल है यूट्यूब के, अ, CLC के यूट्यूब चैनल पे, उसको ध्यान से देखते रहें। ओके बच्चों, अपनी तैयारी को इसी तरह से करते रहें। All the best for JEE Mains 2021। Okay बच्चों।